नमस्कार, मैं हूं Dr. Nivedita और आज मैं आपसे बात करूंगी कि एस्थमेटिक पेशेंट्स Exercise कर सकते हैं या नहीं। खास तौर पर ये उन लोगों के दिमाग में बार-बार आता है जिन्हें exercise induced asthma होता है, यानी कि जिन भी पर्सन्स को ज़्यादा Exercise कर लेने पे या कोई फिजिकल एक्टिविटीज़ अगर वो बहुत ज़्यादा करते हैं तो एकदम से उनकी सांस उखड़ती है, खांसी आना शुरू हो जाता है और उनके चेस्ट में डिस्कम्फर्ट फीलिंग होती है, जकड़ाहट होती है, दर्द होना शुरू होता है। तो जिनको भी exercise induced asthma है उसका ये कतई मतलब नहीं है कि आप Exercise नहीं करें या Exercise आपके लिए अवरुद्ध है, यानी कि आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। एक्चुअली में आप Exercise करके अपनी लंग्स की capacity धीरे-धीरे इंक्रीज करते हैं। इनफैक्ट Exercise जब आप करते हैं तो आपका blood circulation इंक्रीज होता है, आपकी हार्ट से जो blood circulation है वो लंग्स में भी ज़्यादा से ज़्यादा जाता है, लंग्स उसे ज़्यादा से ज़्यादा प्योरीफाई कर पाता है और उसके बाद वापस आपके हार्ट में प्योरीफाइड ब्लड आता है और वो पूरे शरीर में जाता है। तो Exercise करना एक तरीके से हेल्पफुल होता है एस्थमेटिक पेशेंट्स के लिए। लेकिन आपको ये ज़रूर जान लेना चाहिए कि अगर आपको exercise induced asthma है या फिर अगर आपको नॉर्मल भी अस्थमा है तो आपको कुछ विशेष चीज़ों का ध्यान रखना है जिससे आपकी जो प्रॉब्लम है, आपको जो साइन एंड सिम्टम्स डेवलप होते हैं वो बहुत ज़्यादा एग्रीवेटेड ना हो, इनफैक्ट कंट्रोल्ड होते धीरे-धीरे चले जाएं। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि आपको जो भी Exercise करनी है वो थोड़ा सा पॉज लेके करना है, यानी कि एक गो में आपको बहुत ज़्यादा Exercise नहीं करनी है, बहुत vigorous exercise नहीं करनी है, आपको गैप ले लेके शॉर्ट इंटरवल में आपको अपनी एक्सरसाइजेस को रिपीट करना है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आपको फिजिकल एक्टिविटीज़ जो भी आप कर रहे हैं वो आप इंडोर अगर कर रहे हैं तो आपको उसमें वहाँ बहुत ज़्यादा क्लोज्ड एटमॉस्फेयर नहीं होना चाहिए, या अगर आप जिम में कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा क्लोज होता है बेसिकली, इसलिए क्लॉस्ट्रोफोबिक नहीं होना चाहिए। ऑक्सीजन का प्रॉपरली वहाँ पे वेंटिलेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कोई भी Exercise बाहर कर रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए कि उस समय आपका जो एटमॉस्फेयर है उसका जो एयर पॉल्यूशन लेवल है बहुत ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए। मॉर्निंग आवर्स में आप अर्ली मॉर्निंग आवर्स में कर लें तो अच्छा है, जब गाड़ियां चलनी शुरू हो जाती हैं उस समय पॉल्यूशन धीरे-धीरे बढ़ता चला जाता है, तो उस समय भी आपको Exercise नहीं करनी चाहिए। और स्पेशली अगर आप outdoor exercise कर रहे हैं और पॉल्यूशन की मात्रा ज़्यादा है एयर में तो उस समय आप मास्क का प्रयोग करें, उससे आप अपने नॉस्ट्रल्स को, अपने माउथ को प्रॉपरली कवर करें ताकि अगर कोई पॉल्यूटेंट आपके एयर में है भी तो वो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में एंटर नहीं कर पाए। इसके साथ में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने आप को प्रॉपरली हाइड्रेट करके रखें। हाइड्रेट का मतलब ये होता है कि प्रॉपर वाटर इंटेक आपकी बॉडी में होना चाहिए, हो सके तो ल्यूकवार्म वाटर का इंटेक आप करें। अगर आपका अस्थमा बढ़ रहा है, अगर आपकी कंडीशन और ज़्यादा वर्स हो रही है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें। कई बार हम इस चीज़ में भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि आपको exercise induced asthma है या फिर पुअरली डायग्नोज्ड या पुअरली मैनेज्ड अस्थमा है। कई बार आपका अस्थमा ठीक तरीके से मैनेज नहीं होता है जिसकी वजह से आपको ये परेशानियां आ सकती हैं।
तो कुछ सिंपल मेडिकेशंस लेके, कुछ घरेलू उपचार करके, या हम अपनी वीडियोस में लगातार जो आपको हर्ब्स या फिर कुछ काढ़ों के बारे में बताते हैं, आप अगर उनका उपयोग रेगुलर बेसिस पे कर रहे हैं तो धीरे-धीरे ये आपकी कंडीशन बेटर होती चली जाएगी और आप आसानी से सारी फिजिकल एक्टिविटीज़ कर पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अस्थमा के पेशेंट्स को अपनी लंग्स की कैपेसिटी पे काम करना चाहिए ही, और ये लंग्स की कैपेसिटी पे आप काम कर सकते हैं सिंपल एक्सरसाइजेस करके, जैसे वॉकिंग, स्विमिंग, जॉगिंग या कोई भी सिंपल एक्सरसाइजेस जैसे वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, आप कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। अगेन इसमें थोड़ा-थोड़ा आप इंटरवल ले लें। अगेन मैं आपको रिपीट करूंगी, अगर आप फिजिकली एक्टिव बहुत ज़्यादा नहीं हैं और आपके सपोज़ ओल्ड एज पेशेंट हैं, वो अगर बहुत ज़्यादा फिजिकली एक्टिव नहीं रह सकते, तो आप अपने प्लेस पे बैठे हुए ही pranayama, yoga exercises, deep breathing exercises करके भी अपनी लंग्स की कैपेसिटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। सो, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप अस्थमा के पेशेंट अगर हैं तो भी फिजिकल एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। इवन आप अगर exercise induced asthma है अगर आपको, तो भी आप फिजिकल एक्टिविटीज़ करके अपनी जो कंडीशन है उसे बेटर बना सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अस्थमा से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन आपके दिमाग में है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके या दिए हुए नंबर पे कॉल करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैं और मेरी टीम पूरी तरीके से कोशिश करेगी आपकी हेल्प करने की। धन्यवाद।